वराइजन होस्पिटल विश्विस्तरी मर्टी स्पैशालिटी होस्पिटल अब राइपर के रिदेस तलमे उपलब जटल ऑपरेशन, क्रिटिकल केर वहादोनिक एमर्जेंसी सेवाई आपकी हर बिमारी का संपून एलाज, वराइजन होस्पिटल, जल्वियर कॉलोनी, कटवतला अब राइपर नमस्कार आप देख रहे हैं, मिडेर 24 न्यूज मैं हूँ आपके साथ भूपे श्टांडिया 36 गड में प्रदेश सरकार नर्वा गर्वा घुरुवा बारी जैसे योजनाओं का प्रतिलंबन कर रही है जिनमें से एक योजनण है गौठान योजना. गौठान योजना के तहट 36 गड़ में गायों को बचाने की लगातार पदिसरकार के द्वारा कवायत की जा रही है. जिनमें तिल्दा विकास खंड के अंतरगत ग्राम पंचायत चापा में गायों को चारा नहीं मिलने की वज़ा से 10 गायों की मौत हो गई है वहीं 6 गाय गंभी रूप से घायल बताया जा रहे हैं गायों की मौत की खबर के बाद भी मौके पर न पशुच चिकित्सक का दल पहुचा है और नहीं जनपत पंचायत का कोई भी अधिकारी वहां पहुचा है गायों की मौत कब हुई या कोई नहीं बता पा रहा है तिल्दा से 8 किलोमिटर दूर ग्राम पंचायत चापा के गौठान में लगभग 9 गाय रखी गई थी ग्रामिलों की माने तो सभी गाय पिछले एक सक्ता के अधीक समय से भूखी रह रही थी यहां ना गायों के लिए चारा है और ना ही उनके रहने के लिए शेड की व्योस्था है जो कच्चा शेड बनाया गया है वह हवा में उड़ गया है इसलिए सभी गाय खुले आसमान के नीचे पिछले 7-8 दिनों से भूखे रह रही थी इछले 36 गंटों से हो रही लगातार बारिश में गाय भीग रही थी गौठान का दर्वाजा बंद होने के काराण बारिश के बावजूत वह नहीं निकल पाई और तेज बारिश में भीगती रही लगातार भीगने से गाएं ठंडे को सह नहीं सकी और भूखे रहने की वज़ा से उनकी मौत हो गई गौठान में जो अन्य गाएं रखी हुई है वे भी मरनासन अवस्था में दिख रही है कुछ ग्रामीरों ने दवी जुबान से बताया की गाएं में गौठान तो बना लिया गया है लेकिन गाएं को रखने के साथ उनके चारे की यहां कोई विवस्था नहीं है कुछ लोगों ने या भी बताया की गाएं के मरने के बाद राज को छुपाने के लिए उन गायों को दफना दिया जाता है चूँकि बारिश के होने के कारण सरपंच सच्चिव को गायों के मरने की जानकारी नहीं हो पाई इसलिक गायों के मरने का राज खुल गया गायों के मरने के बाद सरकार की रोका छेका और नर्वा गर्वा घुरुवा बारी यूजना की पॉल खुल गई है सबसे बड़ी बात तो यहाँ है कि गायों की मौत की ख़वर के बावजूद साथ घंटे गुजरने के बाद भी मौके पर ना तो पशुत चिकित्सक पहुँचे थे और ना ही जनपद का कोई वहाँ अधिकारी पहुचा था इस अंदर्व में जनपद CEO ने मौबाइल पर चर्चा करने की कोशिश की गई तो उनके मौबाइल स्विच आफ मिला शाम 6 बजे पंचायत इंस्पेक्टर ने बताया कि वहाँ मौके का जायजा लेने जा रहे हैं उधर गाओं के सरपंच का कहना है कि गायों को रखा तो गया है लेकिन उनके खाने की विवस्ता मौईया नहीं कराई गई है इतनी सारी गायों के खिलाने के लिए पंचायत में फंड भी नहीं है उन्होंने सिकार किया कि तीन दिनों से हो रही बारिश के चलते वे मौके नहीं जा पड़े थे हमें चापा ग्राम से सुपना मिली कि यहां पसु जो है बिमार अवस्ता में मुर्षित पड़ा हुआ है कि यहां आये तो देखे कि ठंड और बारीश के वज़ा से जानवर जो है मुर्षित पड़े हैं जिसमें से दो जानवर की मिल्षित हो चुकी है लगता है कि सहाथ खाना की कमी है पोस्ट माटम रिपोर्ट आने के बाद में कुछ कहा जा सकते कि सच्चाई क्या चापा के गोठान में लगबग 275 गये हैं और उसको गोठान में ही रखे गए थे लगतार तीन दिन के बारिस और हवा के कारण लगबग 10 गयारक गये की हालत खराब हो गया था जिसको कल सुचना देकर के पसुर्ची किस्चा को बुलाए गये हैं और कल से लगतार इन बाजपा के विस्तारक पवन अगरवाल ने गाय के मौत के मामले में गौहत्या का मामला दर्ज कराने के मांग की है